नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट corruption 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम RTI एक्ट के तहत suchna aayog से भी अपने वाद से संबंधित या किसी भी आदेश से संबंधित कोई जानकारी लेना हो तो इस प्रकार suchna aayog में भी RTI लगाई जा सकती है और अपने वाद से संबंधित सूचना suchna aayog से भी मांगी जा सकती है। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक कर लें। उपयोगी लगे तो इसे अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी हो सके तथा वे अपने वाद से संबंधित जानकारी हेतु आयोग से सूचना प्राप्त कर सकें। क्योंकि बिहार राज्य के suchna aayog में कुछ सूचना आयुक्त द्वारा सुनवाई के दौरान स्पष्ट रूप से कोई बात के बारे में जानकारी नहीं दी जाती है और न ही सुनवाई के दौरान पीसी चौधरी एक सूचना आयुक्त योग में आयुक्त हैं, उनके द्वारा स्पष्टता सुनवाई के दौरान कुछ भी आदेश पारित किया जाता है। वो प्रायः कहा करते हैं कि आप चले जाइए, आदेश आपके घर पे पहुंच जाएगा। मेरे भी साथ ऐसी घटना कई बार हो चुकी है, इसलिए मैं सुनवाई से संबंधित प्रतिपक्षीगण द्वारा क्या प्रतिवेदन दिया जाता है इसकी भी जानकारी वो ठीक ठीक नहीं देते, जिससे हम लोगों को क्रिया प्रतिक्रिया करने में परेशानी होती है। इसलिए मैं अपने वाद से संबंधित जानकारी हेतु suchna aayog में ही RTI लगाने का प्रयास कर रहा हूँ। आप लोग भी अपने वाद में जानकारी हेतु प्रतिपक्षीगण द्वारा किस प्रकार प्रतिवेदन दिया गया है, झूठा है या मनगढ़ंत है, इसकी जानकारी हेतु अपने वाद से संबंधित संपूर्ण जानकारी suchna aayog में RTI लगाकर ले सकते हैं, क्योंकि suchna aayog भी RTI एक्ट के दायरे में है। अपने अपने राज्य suchna aayog का पूरा पता लिखेंगे, अपना नाम लिखेंगे, पूरा पता लिखेंगे। मैं RTI लगा रहा हूँ rajya suchna aayog के वाद संख्या C five five one oblique दो हज़ार बाईस एवं C five five zero oblique two zero two two में दोषी पदाधिकारी कौन कौन हैं। दूसरा, दोषी पदाधिकारी या कर्मचारी का नाम एवं पदनाम चाहता हूँ। तीसरा, धारा बीस एक एवं बीस दो के तहत क्या कार्रवाई की गई है।
चौथा, वाद संख्या C five five one oblique two zero two two एवं C five five two oblique two two zero two two के संपूर्ण संचिका या अभिलेख की प्रमाणित प्रति शीघ्र उपलब्ध कराया जाए। यदि आपके पास राशन कार्ड हो, आप गरीबी रेखा से नीचे वाले परिवार को के हैं तो आपको निःशुल्क सूचना दी जाएगी। अपना राशन कार्ड संख्या लिखेंगे, अपना राशन कार्ड लगवा देंगे, अपना नाम और पूरा पता हस्ताक्षर करके अवश्य देंगे। मैं इसलिए सूचना आयोग में RTI लगा रहा हूँ इस दो बाद में, क्योंकि पीसी चौधरी जो सूचना आयुक्त हैं वो प्रायः सुनवाई के दौरान कोई आदेश नहीं लिखवाते, इसलिए मैं अपनी जानकारी हेतु और प्रतिपक्षन प्रतिपक्षीगण द्वारा दिए गए प्रतिवेदन की जानकारी के लिए मैंने सूचना आयोग को ही RTI लगाकर संबंधित वाद के संपूर्ण अभिलेख की संचिका की प्रमाणित छायाप्रति की मांग की है। आप लोग भी अवश्य सूचना आयोग में भी RTI लगाएं तथा अपने वाद की जानकारी प्राप्त करें। जय हिंद।